क्रिया कलाप 7 एक वलाय के गुरुत्वे केंद्र को ग्याद करना दी गई विधी में समझाया गया है कि कैसे गुरुत्वे केंद्र प्राप्त किया जाता है इसी के आधार पर वलाय का गुरुत्वे केंद्र भी ग्याद किया जा सकता है एक वलाय का गुरुत्वे केंद्र कहा होता है? क्या किसी वस्तु का गुरुत्वे केंद्र उसके बाहर हो सकता है? जहां वस्तु का कोई द्रविमान नहीं है, क्या वहाँ पर गुरुत्वे केंद्र हो सकता है? स्थिर्ता स्थिर्ता के लिए गुरुत्वी केंद्र की जगह ग्यात करना आवश्यक है किसी भी आकार के वस्तु के गुरुत्वी केंद्र से एक रेखा नीचे की ओर खीचिए यदि वहाँ वस्तु के आधार के अंतरगत है तो वस्तु इस्थिर रहेगी यदि गुरुत्वी केंद्र वस्तु के आधार के बाहर होता है तो वस्तु अस्थिर होती है